हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप अपने घर पे सुरक्षित होंगे। तो गाइस, आज मैं चावल का snekes बना रही हूँ। चा, चाय के साथ खा सकते हैं, कुरकुरे से बनते हैं ये। इसके लिए मैंने एक कटोरी चावल ली है और इसको मैं अच्छी तरह धो के भीगने पा दूँगी। चार पाँच पानी से अच्छी तरह धो के फिर मैंने कुकर में डाल दिया इनको और कुकर में पका के फिर इसमें एक बाउल लेके मैं इसको ठंडा कर दूँगी थोड़ा सा, क्योंकि गर्म थे ये। ठंडे होने में भी थोड़ा सा टाइम लगता ही है। अब मैं ठंडे चावल मिक्सी वाले ग्राइंडर में डाल के इसको ग्राइंड कर लूँगी और एक इसका ना पेस्ट बना लूँगी उसमें। अब मैंने देखा उसमें ग्राइंड करके इसका पेस्ट बना लिया है और अब मैं इसमें बाउल में निकाल के हरी मिर्च डालूँगी। सबसे पहले तो मैंने हरी मिर्च ली है। अपने टेस्ट के अनुसार आप कुछ भी मसाले डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो। और अब मैंने इसमें डाल दी है काली मिर्च और अब इसमें डाल दूँगी पिसा हुआ धनिया और अब मैं डाल दूँगी इसमें अजवाइन और भुना हुआ पिसा हुआ जीरा और लास्ट में डाल दूँगी नमक और हल्दी। अब मैं इसमें डाल दूँगी हल्दी। और भी बहुत ही अच्छे टेस्टी बनते हैं कुरकुरे जैसे।
हमारे पास तो यहाँ आज सर्दी जैसी हुई थी, क्योंकि बारिश लगी हुई तो हमारा मन करा था हम कुछ खाएँ। तो मैंने ये बना दिए, बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं। और अब मैं इसको फ्राई कर दूँगी। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी तो प्लीज़ मुझे बताना। और आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। आप भी ऐसे बना के देख सकते हैं तो आप ज़रूर घर पे बनाएँ। बहुत ही यम्मी और टेस्टी लगते हैं ये। इसको आप चटनी के साथ भी खा सकते हैं। Thank you so much friends video को full watch करने के लिए जी। Thank you so much आपका। दिल से शुक्रिया आप सभी का।